दोस्तों, आप मेरे को बताओ फ़ोटोज़ में कौन अच्छा नहीं दिखना चाहता है? आजकल तो हर एक हीरो हीरोइन की तरह ही दिखना चाहता है, फ्लॉलेस ग्लोइंग स्किन के साथ, और हर एक Instagram पे मॉडल बनना चाहता है। इतना क्यों, मेरे को मेरे फ्रेंड्स और इवन कज़न्स भी व्हाट्सएप पे फ़ोटोज़ भेजते रहते हैं और पूछते रहते हैं, Sheetal can you please edit this photo for me बोल के। उसमें क्या आता है कि थोड़े लोग पूछते हैं अरे मेरे को इसमें पिंपल्स हो गए फ़ोटो में, वो थोड़ा एडिट करके भेजते ना। नहीं तो कोई बोलता है अरे मैं थोड़ी मोटी दिख रही हूँ, मैं थोड़ा पतला कर देना ये फ़ोटो में बोल के। इस तरह अलग अलग चीज़ें पूछते रहते हैं मेरे फ्रेंड्स और कज़न्स सारे, और मैं उनको एडिट करके भेजते रहती हूँ। और दोस्तों आपको शायद ये पता नहीं है, लेकिन मैं ना एवरी डे मैक्सिमम मेरा <laughs> टाइम फ़ोटो और वीडियो एडिटिंग में ही गुजारती हूँ, क्योंकि मेरे भाई और डैड के भी यूट्यूब चैनल्स हैं और उनका कंप्लीट वीडियो शूटिंग से लेके एडिटिंग तक मैं अच्छी देख लेती हूँ। तो मेरे को ये एडिटिंग फील्ड में ना बहुत नॉलेज है, सिर्फ फ़ोटो नहीं वीडियो एडिटिंग में भी बहुत नॉलेज है। मैं Photoshop, Premiere Pro, DaVinci, After Effects ऐसे सारे सॉफ्टवेयर्स यूज़ कर पाती हूँ। और मैं सोच रही थी इतना टैलेंट मेरे पास ही मैं क्यों ऐसे छुपा के रख लूँ, आपको भी दिखा के आपसे भी शेयर कर तो आपको भी वो, आप भी सीख पाओगे। तो इसलिए मैं ये नया सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ जहाँ पे मैं आपको अलग अलग फ़ोटोज़ और वीडियोस कैसे एडिट करते हैं वो सारे आपको एक एक टिप बताने वाली हूँ एवरी वीडियो। और आज ना मैं आपको फर्स्ट एक फ़ोटो में से पिंपल मार्क्स, डार्क स्पॉट्स, ये फाइन लाइंस, ये सारे कैसे निकाल के बहुत ही फ्लॉलेस लुक कैसे ला सकते हैं, वो भी प्रोफेशनली फ्लॉलेस लुक। अब प्रोफेशनल बोलते कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं रहता दोस्तों, पूरा प्रोसेस बहुत ईजी और सिंपल होने वाला है, क्योंकि मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, आपको ईजी समझ आ जाएगा सब कुछ। तो ये प्रोसेस दिखाने वाली हूँ। और अगर आप कुछ और सीखना चाहते हैं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं वो भी उस पर भी नेक्स्ट वीडियो बना दूंगी। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको एक फ़ोटो में से पिंपल्स वगैरह ये सारे डार्क स्पॉट्स कैसे निकालते हैं, वो भी फ्लॉलेस लुक कैसे लाते हैं, वो दिखाने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अब मैं आपको एक फ़ोटो में से pimple marks, dark spots, fine lines ये सब कुछ बहुत ही ईजी और सिंपल वे में कैसे निकाल सकते हैं वो दिखाऊंगी। और उसके लिए इधर मैं मेरा ही एक फ़ोटो सैम्पल की तरह सेलेक्ट कर ली और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं थोड़े बहुत पिंपल्स भी हो गए थे उस टाइम पे स्वीट्स वगैरह खा के। तो आज मैं आपको इसे बहुत ही नेचुरल वे में कैसे निकाल सकते हैं, कैसे एडिट कर सकते हैं एक पिक्चर को, वो दिखाने वाली हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें इतनी दिखाने की बात क्या है, बस ऐसे हीलिंग ब्रश ले लो और कुछ स्मूथ एरिया ऐसे सेलेक्ट कर दो और इस तरह से आप हीलिंग ब्रश से ही तो पिंपल मार्क्स निकाल दे सकते हैं बोल के सोच रहे होंगे। लेकिन दोस्तों वो ना बिगिनर्स करते हैं। आज मैं आपको एक प्रोफेशनल वे दिखाने वाली हूँ, क्योंकि डायरेक्ट हीलिंग ब्रश से ऐसे एडिट करने पर इधर आप देख सकते हो कंप्लीट इमेज में से इसका पोर्स, टेक्सचर्स, वो कंप्लीट डिटेल ही चला गया, कंप्लीट ये पूरा प्लास्टिक प्लास्टिक फिनिश आ गया। और ऐसे एडिट करने पर ना कोई भी अगर एक न्यू पर्सन भी ये फ़ोटो को देखेगा ना तो वो बताएगा कि हाँ ये फ़ोटो तो एडिटेड है। लेकिन आज मैं आपको जो प्रोफेशनल वे दिखाने वाली हूँ ना, इससे कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि ये फ़ोटो एडिटेड है। तो वो वो कैसे अचीव करते हैं वो आज आपको मैं दिखाने वाली हूँ। तो दोस्तों, आज जो टेक्निक मैं आपको सिखाने वाली हूँ ना, उसे कहते हैं frequency separation. अब ये नाम सुन के आप सोच रहे होंगे frequency separation ये क्या है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होगा, लेकिन नहीं, आज मैं आपको एक बहुत ही ईजी और सिंपल वे में समझाने वाली हूँ, जिससे ये वीडियो के एंड तक आप खुद frequency separation सीख लोगे और नेक्स्ट फ़ोटो आप frequency separation में ही एडिट करोगे। तो उसके लिए फर्स्ट पॉइंट क्या है, frequency separation क्या है आपको पता होना चाहिए। तो वो क्या है मैं आपको बताऊंगी। तो दोस्तों, जनरली ना एक फ़ोटो में क्या होता है कि टू फ्रीक्वेंसीज होते हैं, एक हाई फ्रीक्वेंसी और एक लो फ्रीक्वेंसी। और हाई फ्रीक्वेंसी में ना pore, skin texture, fine lines, उसका कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगा, और लो फ्रीक्वेंसी में कलर, शेडो, टोन, उसका इंफॉर्मेशन होता है। तो आज हम frequency separation टेक्निक से क्या कर रहे हैं कि ये दोनों फ्रीक्वेंसीज़ को सेपरेट कर रहे हैं, हाई फ्रीक्वेंसीज और लो फ्रीक्वेंसीज। और इससे क्या बेनिफिट होता है कि अगर आप ये दोनों सेपरेट करने के बाद अगर आप पोर्स या ये पिंपल मार्क्स इसमें कुछ चेंज करोगे तो कलर, शेडो, टोन उसमें कुछ भी डिफरेंस, उसमें कुछ ऑल्टर नहीं होगा। नहीं तो वाइस वर्सा, अगर आप कुछ शेडोज़ वो ये चेंज करोगे तो यहाँ पर पोर्स, फाइन लाइंस, टेक्सचर उसमें कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। तो इससे ओवरऑल पिक्चर जो है ना, फाइनल एडिट बहुत नेचुरल दिखता है। और इस frequency separation प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए मैं आपको बताई ना टू लेयर्स, एक फ्रीक्वे-, हाई फ्रीक्वेंसी और एक लो फ्रीक्वेंसीज। तो यहाँ पर आपको टू बैकग्राउंड कॉपीज़ क्रिएट करना है। तो बैकग्राउंड को लेके इस तरह से आप दो कॉपीज़ बना लो। और बैकग्राउंड कॉपी वन को मैं कलर नेम रख रही हूँ और बैकग्राउंड कॉपी टू को मैं टेक्सचर रख रही हूँ। अब तक अगर आप एक्सप्लेनेशन कंप्लीट ध्यान से सुन रहे हो तो आपको पता चल गया होगा कि कलर टेक्सचर जो है, ये कलर वाला लेयर जो है ना, ये, अ, लो फ्रीक्वेंसी लेयर है और ये टेक्सचर वाला हाई फ्रीक्वेंसी। और अब हम इस पे सेपरेट सेपरेट एडिट करने वाले हैं। तो सेपरेट सेपरेट कर रहे हैं ना, तो फर्स्ट पॉइंट हम क्या कर रहे हैं कि टेक्सचर को भूल जाओ आप, तो इसका विजिबिलिटी जो है वो ऑफ कर दो और कलर सेलेक्ट कर दो। और कलर सेलेक्ट करने के बाद अब फ़िल्टर में जाके नॉइस में ये डस्ट एंड स्क्रैचेस सेलेक्ट कर लो। और इसे एक सेकेंड मैं स्किन पे लाती हूँ। हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अ, रेडियस सेवन रखे हैं, जनरली तो ज़ीरो ये वन पे रहता है, तो इसे आप ऐसे एडजस्ट कर लो सेवन एट या फिर थर्टी फोर करने पे कंप्लीट ब्लर हो गया। तो आप इसे कम बहुत नेचुरल किधर दिख रहा Skin Texture वहाँ पे रख लो। जनरली तो एट नाइन बस हो जाते हैं। अब यहाँ पर मैं नाइन सेलेक्ट कर ली, तो प्रीव्यू भी एक बार दिखा दूँगी।
तो ऐसा हो गया। तो अब हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, कलर में से टेक्सचर निकाल दे रहे हैं। तो आप रेडियस यहाँ पर हम नाइन सेलेक्ट कर दिए ना, इसे ओके कर दो। अब कलर का आप भूल जाओ, टेक्सचर पे चले जाओ, इसका विजिबिलिटी ऑन कर दो। अब फर्स्ट स्टेप हम क्या करें, कलर में से टेक्सचर निकाल दिए। तो अब ऑब्वियसली आपको सेकंड स्टेप समझ आ गया होगा, हम टेक्सचर में से कलर निकाल देने वाले हैं। तो टेक्सचर सेलेक्ट करके आप इमेज में जाओ, इमेज में अप्लाई इमेज में ये ऑलरेडी मैं बहुत बार करते रहती हूँ ना, तो इस तरह से सेलेक्टेड है। तो जन ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर मर्ज्ड रहता है। अब हम क्या कर रहे हैं, टेक्सचर में से कलर निकाल दे रहे हैं। तो मर्ज्ड को आप कलेक्ट सेलेक्ट करके कलर सेलेक्ट कर लो। और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, निकाल दे रहे हैं ना, तो आप सब्सट्रैक्ट सेलेक्ट कर लो और ये ओपेसिटी हंड्रेड पे ही छोड़ दो। और स्केल जो है ना, इसे टू रख लो और ऑफसेट का रेंज है ज़ीरो टू टू फिफ्टी फाइव, तो हम वन ट्वेंटी एट सेलेक्ट कर रहे हैं सेंटर पॉइंट। तो ऐसे आपको एक grey image with just outlines ऐसे दिखने वाला है। तो एक सेकेंड आपको प्रीव्यू भी दिखाऊंगी। ऐसा था फोटो, ऐसा बन गया। इसे ओके कर दो। तो अब तक हम क्या करें दोस्तों, कलर में से हम टेक्सचर निकाल दिए और टेक्सचर में से कलर निकाल दिए। अब क्या करना है कि आपको ये ब्लेंडिंग टूल में जाके यहाँ पर सारे अलग-अलग ब्लेंडिंग मोड्स होते हैं, तो इसमें आप लीनियर लाइट सेलेक्ट कर लो। अब आप सोच रहे होंगे हम कलर में से टेक्सचर निकाल दिए, टेक्सचर में से कलर निकाल दिए, दोनों ब्लेंड भी कर दिए, लेकिन किधर कुछ रिजल्ट नहीं है। लेकिन अब जो मैं आपको स्टेप दिखाने वाली हूँ ना, ये टर्निंग पॉइंट स्टेप है दोस्तों, ध्यान से देखो। आप अब क्या करो, लैसो टूल सेलेक्ट करो और इस तरह से अब मैं आपको फर्स्ट मेरा ये चीक एरिया सेलेक्ट करके ये पार्ट दिखाऊंगी। तो यहाँ पर मैं मेरा ये चीक एरिया सेलेक्ट कर ली ना, तो आप नेक्स्ट क्या करो, आप फिल्टर में जाके ब्लर में गॉसियन ब्लर ले लो। देखो क्या हुआ, कंप्लीट पिंपल्स वो सब कुछ बहुत कम हो गए और बहुत नेचुरल दिख रहा है ना। तो इस तरह से यहाँ पर रेडियस रख के है फोर, ऐसे आप ये रेडियस चेंज करके नंबर आप देख लो कहाँ पर बहुत नेचुरल दिख रहा है। बहुत ज़्यादा करने पर ऐसे हो जाएगा। तो बहुत नेचुरल मेरे को यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी थ्री ये अच्छा ही दिख रहा है, ठीक ही दिख रहा है। थोड़ा और करके देखती हूँ, एक सेकेंड, ट्वेंटी सिक्स ये भी ठीक ही दिख रहा है। अब देखो प्रीव्यू दिखाऊंगी, ये था फर्स्ट और ये हुआ आफ्टर गॉसियन ब्लर। तो देखो दोस्तों कितना नेचुरल दिख रहा है, कुछ भी पिंपल्स नहीं है, टेक्सचर है, इसे कोई जूम करके देखने पर भी नहीं बोल पाएगा कि ये फ़ोटो एडिटेड है। तो इस तरह से आप एवरी एरिया फेस का वो सेलेक्ट करके आप ब्लर, गॉसियन ब्लर डाल दो। अब यहाँ पर मैं ये ये पार्ट सेलेक्ट कर दी, फिर फिल्टर ब्लर गॉसियन ब्लर चला गया, ओके। अब फोरहेड भी सेलेक्ट करके ऐसे सेलेक्ट करके फिर same filter blur Gaussian blur, ये देखो प्रीव्यू दिखाऊंगी। ऐसा था ऐसा हो गया। थोड़ा बहुत जो पिगमेंटेशन था ना वो भी चला जा रहा है। आपको नोज़ पार्ट भी करके दिखाऊंगी, एक सेकेंड फिर फिर लेंगे। हाँ, फ़िल्टर ब्लर गॉसियन ब्लर। अब नोज़ पार्ट पे 23 ऐसा रहने पर ये देखो एक पैच दिख रहा है, आर्टिफिशियल लग रहा है ना, तो नोज़ एरिया जो है ना उसे सेलेक्ट करे बाद आप रेडियस कम कर लो दोस्तों। मैं जनरली नोज़ पे तो थ्री या फोर उतना रखती हूँ, कुछ करके नहीं दिखी सर का, बहुत मिनिमम रखती हूँ। और फिर ये फाइनल चिन एरिया भी, यहाँ पर भी फ़िल्टर ब्लर गॉसियन ब्लर, इधर फिर थोड़ा बढ़ा लो सकते हम। यहाँ पर मेरे को नाइन ठीक ही दिख रहा, फिफ्टीन भी ओके है। ये देखो, तो अब देखो कितना नेचुरल दिख रहा है ना। अब ये थोड़े बहुत स्पॉट्स तो छोड़ देना ही बेटर है, ऐसे छोड़ देने पर किसी को ये एडिटेड बोलने का डाउट भी नहीं आएगा। तो देखो दोस्तों, अब क्या करो, आप ये दोनों टेक्सचर और कलर है ना, ये दोनों को हम मर्ज करके एक फ़ोल्डर बनाएंगे, एक फ़ोल्डर, और इस फोल्डर का नाम मैं रखती हूँ frequency separation. तो यहाँ पर frequency separation फोल्डर है। अब मैं आपको डिफरेंस दिखाऊंगी। ये देखो, इसे ऑफ करके ऑन करके कितना नेचुरल दिख रहा है ना दोस्तों। ये देखो, कोई बोल ही नहीं सकता इस तरह से। अगर आप फ़ोटोज़ एडिट करोगे तो कोई भी नहीं बोल सकता कि ये फ़ोटो एडिटेड है, उतना नेचुरल फिनिश देगा ये कंप्लीट प्रोसेस। तो आप बताओ दोस्तों, आपको ये कंप्लीट प्रोसेस कैसा लगा? बहुत इजी एंड सिंपल वे में मैं आपको समझा दी एंड I am sure आपको समझ आ गया। और नेक्स्ट टाइम आप कभी ये हीलिंग ब्रश यूज़ ही नहीं करोगे, आप frequency separation प्रोसेस ही यूज़ करोगे। मेरे को भी पता है, क्योंकि इस प्रोसेस को सीखने के बाद मैं भी कभी हीलिंग ब्रश यूज़ नहीं करी। तो ये था एक प्रोफेशनल वे में हम एक फ़ोटो को कैसे एडिट करके इसमें पिंपल मार्क्स, डार्क स्पॉट्स ये सब कुछ निकाल सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं दोस्तों, मैं एक फ़ोटोशॉप के बहुत सारे दूसरे टिप्स एंड ट्रिक्स भी पता है, और अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मैं उन पे भी वीडियो बनाऊंगी। और अगर आप कुछ आ, कुछ प्रोसेस सीखना चाहोगे तो मेरे को वो वो भी कमेंट कर दो, मैं नेक्स्ट टाइम वो कमेंट देख के उस पर ही वीडियो बनाऊँगी। तो दोस्तों आपको कैसा लगा मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे फ्यूचर वीडियोस का नोटिफिकेशन आ सके। मैं आपको मेरे अगले वीडियो में मिलूंगी। बाय।